तो लोगों के झांसे पे बिल्कुल मत आओ कि मशीन लगा लो आप, उसके बाद दिन का तीन हज़ार कमाओ, महीने का पचास हज़ार कमाओ या लाख रुपए कमाओ, उसके भरोसे मत बैठो। कुछ अपना दिमाग आप लगाइए और बिजनेस को आप अच्छे तरीके से कीजिए। ये पॉसिबल होती है जब इसके पीछे आप मेहनत करते हैं। अगर आपकी मेहनत होगी तो बिल्कुल आप महीने का दिन का पचास पाँच हज़ार या फिर महीने का पचास हज़ार आप कमाओगे। तो वो डिपेंड करती है आपकी मेहनत, जो कि मेहनत कोई बताना नहीं चाहता। जैसे मैंने कैलकुलेशन अभी आपको करके दिखाया, ऐसे कैलकुलेशन आपको कोई दिखाएगा भी नहीं। और ये मैं लोगों की हेल्प के लिए ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। जैसे कि आप देखो ब्लैक बोर्ड मैंने आपके लिए लगा लिया और उसके बाद जो सारी कैलकुलेशन मैंने बता ही दी। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे तो पीछे हमने व्हाइट बोर्ड्स लगा रखी हैं और आज के इस वीडियो में जो है मैं आपको रॉ अगरबत्ती की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बताने वाला हूं। एक कैलकुलेशन जो है हम करेंगे कि वन केजी हमारी अगरबत्ती बनाने के लिए हमें कितना खर्चा आना चाहिए या फिर आता है। और ये जो क्वेश्चन था वो काफ़ी दिनों से हमारे सब्सक्राइबर का था। तो आज का ये वीडियो आप पूरा जरूर देखिए। और टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा और रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमारे channel पर मिलती रहेंगी। तो ज़्यादा समय खराब ना करते हुए हम निकालते हैं अपना रॉ अगरबत्ती का कैलकुलेशन वन केजी के लिए। और बेसिकली ये जो कैलकुलेशन होगा वो Black राॅ अगरबत्ती के लिए होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो काम करने वाली चीज़ें हैं, जो बनने वाली चीज़ें हैं, वो है Black अगरबत्ती, जो कि जिसके ऊपर सभी लोग जो है काम करते हैं। सो एक आइडिया आपको भी लग जाएगा जो कि नया स्टार्टअप करना करने वाले हैं, जो अपना नया काम करने वाले हैं और जिनको काम कर रहे हैं लेकिन उनको ये पता नहीं है कि वन केजी के बीच में हमारा कैलकुलेशन किस तरीके से होनी चाहिए। तो सबसे पहले हमारा जो है प्रीमिक्स की कॉस्ट हम निकालेंगे, क्योंकि बेसिकली हमारे जो रॉ मटेरियल्स हैं उसमें तीन चार चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है। चारकोल हो गया हमारा, सॉडस्ट हो गया, जोस पाउडर और बैम्बू स्टिक्स, और बनाने के लिए हमारी मशीन। तो सबसे पहले हम प्रीमिक्स का जो है कॉस्ट निकालेंगे और हमारे रॉ मटेरियल्स का क्या क्या प्राइस होता है वो हम पहले देखेंगे। तो सबसे पहले ये हमारा हथियार जो है चालू हो चुका है और हम निकालते हैं चारकोल और सॉडस्ट और जोस पाउडर और बैम्बू स्टिक का प्राइस। और जो है इसका प्राइस हम देखते हैं। और ये प्राइस जो है अगर आप जिस जगह पे है जहां भी है तो प्राइस थोड़ी सी कम या ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि डिपेंडेंट ये नहीं होता कि एक समय पे ये प्राइस सीमित होंगे, कभी कम हो सकते हैं या फिर ज़्यादा हो सकते हैं। तो चारकोल का हो जाता है हमारा टेन रुपीज़, सॉडस्ट का हमारा प्राइस है फोर्टीन रुपीज़, और उसके बाद हमारा जो है जोस पाउडर है जो कि अभी सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास है। और उसके बाद हमारा जो है बैम्बू स्टिक का प्राइस है जो कि अभी हाल ही समय में, मतलब वर्तमान समय में ये हो चल रहा है हमारा एक सौ दस रुपये।
केजी प्राइस के हिसाब से। तो ये वन केजी का ही प्राइस है। तो चारकोल का प्राइस हो गया हमारा दस रुपये, सॉडस्ट का हो गया चौदह रुपये, जोस पाउडर का हो गया हमारा सिक्सटी फाइव रुपीज़ और बैम्बू स्टिक का हो गया वन टेन रुपीज़, जो काफ़ी दिनों बाद अभी कम चल रही है। जैसा कि जानते होंगे कोविड का टाइम था तो काफ़ी ज़्यादा महंगी हो चुकी थी, तो अभी प्राइस ये सही है, लगभग एक सौ दस रुपये के आसपास ये चल रही है। और जो है ये तो हमारा हो गया मटेरियल्स के कॉस्ट, और इसका जो है हम बेसिक कैलकुलेशन निकालेंगे प्रीमिक्स का, क्योंकि अगरबत्ती बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है प्रीमिक्स। तो प्रीमिक्स का क्या होता है, जैसे कि हमारा चारकोल है, सॉडस्ट है और जोस पाउडर, तो इसका एक हम सीमित रेशियो निकालेंगे। तो वो जो हमारा रेशियो होता है, जो मेरा परफेक्ट रेशियो है, जो मैं काफ़ी सालों से बना रहा हूँ और एकदम परफेक्ट रेशियो है वो वो है हमारा सिक्सटी फोर्टी का रेशियो, जिसमें काउंटिंग्स भी आपकी अच्छी आएंगी, सारा चीज़ें जो है अच्छी होती हैं। तो हम निकालते हैं सिक्सटी फोर्टी का रेशियो। सिक्सटी फोर्टी मीन्स क्या होता है, जैसे हमारा चारकोल हो गया और सॉडस्ट हो गया, सो सिक्सटी परसेंट हमारा चारकोल का होता है और फोर्टी परसेंट सॉडस्ट का होता है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, छोटी राइटिंग्स में लिख रहा हूँ क्योंकि जगह जो है हमें ज़रूरत पड़ेगी तो दिक्कत ना हो। सिक्सटी परसेंट बाई फोर्टी परसेंट। तो इसमें सबसे पहले हमारा चारकोल होगा 600 ग्राम का, तो सिक्सटी फोर्टी मीन्स वन के जी पे 600 ग्राम हमारा जाएगा। तो ये चारकोल का हो गया हमारा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा डेयर मार्क कर देता हूँ ताकि आपका कंफ्यूजन ना हो। तो ये हमारा चारकोल का हो गया 600 ग्राम और हमारा सॉडस्ट का होगा लगभग लगभग 400 ग्राम। और उसके बाद हमको लगता है जोस पाउडर, जो कि हमारा जोस पाउडर होता है वन के जी प्रीमिक्स बनाने के लिए 120 ग्राम। इसका मैं सीधा सीधा आपको कैलकुलेशन निकालता हूं। जैसे वन के जी का प्राइस हो गया हमारा दस रुपये, तो 600 का हो जाएगा हमारा छः रुपये के आसपास। ये हो गया हमारा छः रुपये। सो उसी तरीके से हमारा जो है सॉडस्ट का कॉस्ट हम निकाल लेते हैं, तो सॉडस्ट का आएगा हमारा छः रुपये पचास पैसे के आसपास। छः रुपये पचास पैसे का हमारा सॉडस्ट लग गया इसमें। और उसके बाद हमारा लग जाता है जोस पाउडर, जो कि जोस पाउडर का 120 ग्राम के हिसाब से हमारा लगेगा सात रुपये के आसपास। और इसका हमारा मटेरियल का कॉस्ट इसमें निकला छः रुपये का हमारा चारकोल गया और छः रुपये पचास पैसे का हमारा सॉडस्ट गया, उसके बाद सात रुपये का हमारा जोस पाउडर गया। उसके बाद एक कॉस्ट आपको और डालनी होगी, इसको बनाने का कॉस्ट, क्योंकि प्रीमिक्स ये तो पाउडर फॉर्म में है, जिसको आपको मिक्सिंग करना होगा, स्क्रीनिंग करना होगा, तो उनका भी एक जो है कॉस्ट आपको लगेगा। तो वो हम मान के चलते हैं दो रुपये के जी के आसपास। दो रुपये मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया। तो ये हो गया हमारा प्रीमिक्स का खर्चा। तो इस चीज़ों को आप कैलकुलेशन कीजिएगा तो वो आएगा हमारा इक्कीस रुपये पचास पैसे के आसपास।
जो कि ये हमारा प्रीमिक्स बनाने का प्रीमिक्स बनाने का ये कॉस्ट है इक्कीस रुपये पचास पैसे आपको वन के जी प्रीमिक्स बनाने का खर्चा जो है आता है। अब दूसरी चीज़ हम यहाँ पे चलते हैं, हमने बैम्बू का निकाला नहीं है क्योंकि प्रीमिक्स का हमारा जो है निकल गया इक्कीस रुपये पचास पैसे हमारा एक के जी प्रीमिक्स बनाने के लिए खर्चा जो है आता है अच्छी क्वालिटी का। और बैम्बू स्टिक का बाकी रह गया, तो बैम्बू स्टिक का आप कैसे करेंगे, बैम्बू स्टिक जो है हमारे वन के जी प्रीमिक्स के लिए जो बैम्बू स्टिक की रिक्वायरमेंट होती है वो है हमारी 300 ग्राम एवरेज, क्योंकि वन के जी बैम्बू स्टिक्स अगर आप यूज़ करते हो तो साढ़े तीन के जी लगभग अगरबत्तियाँ बनती हैं, क्योंकि जो चाइना स्टिक्स होती हैं वो थोड़ी सी वेट ज़्यादा होती हैं, जिसकी वजह से हमें बैम्बू जो है ज़्यादा लग जाता है। तो ये जो स्टिक है तो ये है वन के जी का प्राइस एक सौ दस रुपये और हमें ज़रूरत है अभी तीन सौ ग्राम एक के जी अगरबत्ती बनाने के लिए। तो सीधा सीधा हम इसका 300 ग्राम का हमें रिक्वायरमेंट है, रिक्वायरमेंट है 300 ग्राम बैम्बू स्टिक, 300 ग्राम स्टिक। तो इसका हम जो है प्राइस सबसे पहले निकालते हैं। तो 300 ग्राम का लगभग लगभग हम राउंड फिगर में जो इसका कॉस्ट निकालेंगे तो वो हो जाएगा हमारा थर्टी थ्री रुपीज़। तो यहीं पर हम लिख लेते हैं। तो इनका जो बैम्बू स्टिक का खर्चा जो आता है वो आएगा हमारा तैंतीस रुपये आर एस, तैंतीस रुपये जो है हमारा बैम्बू का जो है खर्चा जो है आता है 300 ग्राम के लिए। और जो इसका मैंने डायरेक्ट कैलकुलेशन कर लिया है, आप चाहे तो इसे अच्छे तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं, ये तैंतीस रुपये के आसपास ही आएंगी। तो अभी बेसिकली हमारा दो चीज़ों का खर्चा निकल के आया है, पहला हमारा प्रीमिक्स का खर्चा और दूसरा अभी जो हम निकाले हैं बैम्बू स्टिक का खर्चा। ये सारी चीज़ें तो आपको क्लियर हो चुकी होंगी। और इसके बाद जो सबसे बड़ी जो चीज़ें हैं जिसमें छोटी छोटी जो कॉस्ट है उसको हम भूल जाते हैं, तो उसको खर्चा जो है निकालना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो स्टेप बाय स्टेप हम जो है पहले लिख लेते हैं। तो प्रीमिक्स का ये हमारा कॉस्ट हो गया। तो हमारा प्रीमिक्स का जो कॉस्ट आया था वो है हमारा ट्वेंटी वन रुपीज़, इक्कीस रुपये पचास पैसे के आसपास। उसके बाद हमने दूसरा निकाला हमारा बैम्बू स्टिक का जो प्राइस है वो निकाला हमने थर्टी थ्री रुपीज़। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तीन सौ ग्राम का हमारा बैम्बू स्टिक का खर्चा निकला है तैंतीस रुपये। तो ये हो गया हमारा थर्टी थ्री। और उसके बाद जो है हमारा अगला कॉस्ट है वो है हमारा मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, क्योंकि इन सारी चीज़ों को बनाने के लिए आपको वर्कर्स या फिर आप खुद काम कर रहे हो तो उनका हमें कॉस्ट निकालना पड़ेगा। तो बेसिकली वन के जी अगरबत्ती बनाने के लिए जो हमारा कॉस्ट आता है लगभग लगभग तीन रुपए के आसपास कॉस्ट जो है आता है। तो ये हम कर लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट।
तो तीन रुपए के आसपास हमारा मैन्युफैक्चरिंग का कॉस्ट आ जाता है। उसके बाद हमारा और खर्चे जो हैं तो वो है सबसे बड़ा हमारा इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट, क्योंकि जब हम मशीनें चलाएंगे तो उसमें बिजली की ज़रूरत पड़ेगी और ये जो इलेक्ट्रिसिटी जो कॉस्ट है वो कहीं पे कम भी हो सकती है, कहीं पे ज़्यादा भी हो सकती है। तो एवरेज जो जो खर्चा आता है एक मशीनों के लिए, तो वो मैं लिखता हूँ। तो ये हमारा हो जाता है दो रुपये यूनिट। यूनिट मैं अभी आपको बता रहा हूँ यूनिट के हिसाब से। तो ये हो गया हमारा इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट। और उसके बाद हमारा हो जाता है मेंटेनेंस कॉस्ट, जो कि हम अगर मशीनें चलाएंगे तो मशीनों में स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत पड़ेगी। पिस्टन्स, जैसा कि बेसिकली आप जानते हो पिस्टन और रॉकेट डाई जो कंपलसरी है, जो कि लगते ही हैं, तो इसका कॉस्ट भी लिखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो पर केजी के हिसाब से मैं मान लेता हूँ दो रुपये इसका भी। तो कुछ इस तरीके से जो है हमारा खर्चा निकल के आता है इसमें, और कुछ अन्य खर्चे भी हो सकते हैं, लेकिन बेसिकली हमारा भी प्रीमिक्स वन के जी अगरबत्ती बनाने का कॉस्ट है, तो ये खर्चे अभी हमको टोटल करने हैं। तो इन सारी चीज़ों को टोटल करने के बाद जो है हमारा आता है, तो टोटल हमारा आएगा सिक्सटी वन पॉइंट फाइव, इकसठ रुपये पचास पैसे, लगभग इकसठ रुपये पचास पैसे का हमारा जो है खर्चा आता है। अब ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है हमारा कॉस्ट। इसके बाद जो सबसे बड़ी चीज़ें हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं, जो कि यहाँ पे आप समझने की कोशिश करेंगे थोड़ा। और ये हो गया हमारा बैम्बू स्टिक का प्राइस है ना, जो कि 300 ग्राम हमने लिया हुआ है। और उसके बाद हमने लिया हुआ है वन केजी का प्रीमिक्स, तो वन केजी का प्रीमिक्स हमारा हो गया। फिर उसके बाद हम उसमें से अगरबत्ती बनाएंगे, तो जो हमारा बैम्बू स्टिक है 300 ग्राम का, वो तो उसमें इंक्लूड हमें करना पड़ेगा, क्योंकि वो भी वेट है एक हिसाब से। तो जो हमारा फाइनल प्राइस वो निकल के आया है ना इकसठ रुपये पचास पैसे, तो वो है हमारा लगभग एक किलो तीन सौ ग्राम का प्राइस, एक के जी तीन सौ ग्राम का ये जो है प्राइस निकल के आया है। तो कुछ कैलकुलेशन मैं अभी और आपको बता देता हूं। तो वन के जी का हमारा प्रीमिक्स था, वन के जी का हमारा प्रीमिक्स हो गया, उसमें तीन सौ ग्राम हमने बैम्बू डाला, तीन सौ ग्राम का हमारा स्टिक लगा, तो दोनों को टोटल करेंगे तो हमारा हो जाता है तेरह सौ ग्राम, तेरह सौ ग्राम, एक के जी तीन सौ ग्राम। अब जो हमने कॉस्ट जो निकाला है ना, ये है हमारा तेरह सौ ग्राम का। अब हमें जो है वन के जी का कन्वर्ट करना है। तेरह सौ ग्राम का प्राइस हो जाता है इकसठ रुपये पचास पैसे, तो हमारा वन के जी का कितना होगा, तो वन के जी का प्राइस जो हमारा निकल के आएगा वन के जी का जो है कॉस्ट हमारा निकल के आएगा यहाँ पे। तो वन के जी का जो कॉस्ट होगा हमारा वो मैं अभी डायरेक्ट निकाल रहा हूँ, चाहो तो आप इसे कैलकुलेशन कर सकते हो। और छोटी छोटी इसमें कैलकुलेशंस है जो कि करते रहूंगा तो काफ़ी जो है टाइम लग जाएंगी और वीडियो भी काफ़ी लंबी बन सकती है। तो वो होगा हमारा fifty eight rupees sorry forty eight rupees point कुछ रुपीज़ और आएंगे यहाँ पे, तो राउंड फिगर में हम इसे फोर्टी एट रुपीज़ ही मान के चलते हैं। तो फोर्टी एट रुपीज़ जो है हमारा वन के जी तेरह सौ ग्राम को कन्वर्ट करने पर हमारा वन के जी पे फोर्टी एट रुपीज़, जो कि फाइनल प्राइस हम मान के चलेंगे। फाइनल वन के जी का प्राइस, तो फाइनल प्राइस हमारा निकल के आएगा फोर्टी एट रुपीज़ के जी, अड़तालीस रुपये के जी, कुछ रुपीज़ और आएंगे, राउंड फिगर में हम अड़तालीस रुपये मान के चलते हैं। और ये जो है हमारा वन के जी का कॉस्ट जो है निकल के आएगा। ये बेसिकली हमारा तेरह सौ ग्राम का था जो कि हमने कन्वर्ट किया वन के जी पे, तो वन के जी का कॉस्ट आ गया हमारा अड़तालीस रुपये के आसपास। और ये जो है एक परफेक्ट कैलकुलेशन है जो कि कुछ इस तरीके से आपको मैंने करके दिखाया हुआ है। एक बार इसे मैं रिवाइंड कर देता हूं ताकि आपका कोई कोई कंफ्यूजन ना रहे। हमने सबसे पहले प्रीमिक्स का कॉस्ट निकाला है, तो हमारा चारकोल हो गया, सॉडस्ट हो गया और जोस पाउडर हो गया। तो इन तीन चीज़ों से हमारी प्रीमिक्स बनती है। तो दस रुपये हमारा चारकोल का प्राइस है, तो 600 ग्राम के हिसाब से हमारा छः रुपये हो गया। सॉडस्ट का प्राइस हमारा चौदह रुपये है, तो 400 ग्राम के हिसाब से छः रुपये पचास पैसे हो गए। और उसके बाद हमारा जोस पाउडर है जो कि पैंसठ रुपये है, तो पैंसठ रुपये में 120 ग्राम के हिसाब से हमारा सात रुपये हो गया है। उसके बाद हमारा दो रुपये जो है प्रीमिक्स को बनाने का जो है खर्चा लग जाता है, तो टोटल हमारा प्रीमिक्स का जो खर्चा हो जाता है वो है इक्कीस रुपये पचास पैसे। ये प्रीमिक्स का जो है खर्चा है हमारा। और दूसरी चीज हम आते हैं तो ये हमारा बैम्बू स्टिक। बैम्बू स्टिक का प्राइस वन के जी का है एक सौ दस रुपये। तो हमें जो है रिक्वायरमेंट होती है वन के जी प्रीमिक्स में Agarbatti बनाने के लिए तीन सौ ग्राम बैम्बू स्टिक की, तो तीन सौ ग्राम बैम्बू स्टिक का प्राइस हमारा निकल के आया कितना, तैंतीस रुपए के आसपास। ये बैम्बू स्टिक का प्राइस हो गया, ये हमारा प्रीमिक्स का प्राइस हो गया। और बेसिकली ये सारी चीज़ों को हमने कैलकुलेशन किया, प्लस किया, जोड़ते गए, तो प्रीमिक्स का प्राइस हो गया हमारा इक्कीस रुपये पचास पैसे, बैम्बू स्टिक का तैंतीस रुपये। ये हो गया हमारा मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, बनाने का जो खर्चा होता है वो तीन रुपये, इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट हो गया हमारा दो रुपये, उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट हो गया हमारा दो रुपये। तो ये जो खर्चा हमारा सारा चीज़ होके आया वो है इकसठ रुपये पचास पैसे। अब ये जो प्राइस है वो है हमारा एक किलो तीन सौ ग्राम का, क्योंकि एक के जी हमने प्रीमिक्स लिया, तीन सौ ग्राम उसमें बैम्बू डाला, तो बेसिकली हो गया वो एक के जी तीन सौ ग्राम का, मतलब तेरह सौ ग्राम का। तो ये जो प्राइस निकल के आया वो तेरह सौ ग्राम का था, जिसको हमने फिर से कन्वर्ट किया एक के जी के अंदर पे। तो एक के जी का प्राइस हमारा जो है फाइनल निकल के आया forty eight point बताते बताते मेरा भी गला थोड़ा सूखने लग गया। तो ये हो गया हमारा 48.8 पैसे के आसपास, राउंड फिगर में हम अड़तालीस रुपये मान के चलते हैं। तो फाइनल वन केजी का प्राइस हो गया हमारा फोर्टी एट रुपीज़ के जी। अब ये कैलकुलेशन आपको पूरी तरीके से समझ में आ गई होंगी, चाहे तो आप अपने तरीके से और कैलकुलेशन कर सकते हो, हालांकि ये प्राइस जो है वो आप ध्यान रखना, प्राइस कम या ज़्यादा होते रहता है। तो ये तो हो गई हमारा रॉ मैन्युफैक्चरिंग का कॉस्ट वन केजी ब्लैक अगरबत्ती बनाने के लिए। और बहुत सारे लोग अभी यूट्यूब्स में आपने देखे होंगे तो तरह तरह के जो है बिजनेस आइडिया लेके आते हैं कि मशीन लगा लो और महीने का पाँच हज़ार कमाओ, दस हज़ार कमाओ, पचास हज़ार कमाओ। अब बेसिकली अड़तालीस रुपये के जी का हमारा खर्चा आ जाता है और इसके बाद जो है और छोटी छोटी खर्चे हो जाते हैं, जैसे बॉक्स पैकिंग का और कुछ भी चीज़ों का। और मार्केट का जो भाव है वो है लगभग साठ रुपये से लेके पैंसठ रुपये के आसपास। साठ रुपये मान के चलो, सिक्सटी टू रुपीज़ मान के चलो अगर क्वालिटी अच्छी है तो। सो इसके बेस में आपको दस रुपये के आसपास ही मार्जिन मिल पा रहा है। अब कोई आदमी को बताओ आप, अगर आप एक मशीन रखे हुए तीस किलो, पच्चीस किलो, तीस किलो आप बना रहे हो और दस रुपये का आपको मार्जिन मिल पा रहा है, तो इसमें क्या आपका पाँच हज़ार महीने का हो जाएगा, दिन का पाँच हज़ार हो जाएगा या पचास हज़ार हो जाएगा। तो इन सब लोगों के बातों में ना हो आप, आपको काम अगर करना है तो कुछ कैलकुलेशन आप सीखो अच्छे तरीके से, फिर जो है आप अपना काम स्टार्ट कीजिए। और जो है आपको इतना तामझाम मशीन का setup, workers, electricity cost, manufacturing cost, ये सारा कॉस्ट मिला के आपको लगभग आठ से दस रुपये मिल जाते हैं। और ये प्राइस अभी फिलहाल बैम्बू का रेट जो है कम है, इसके वजह से आपको ये दस रुपये का प्राइस आपको दिखेगा। लेकिन इसी बीच अगर बैम्बू का प्राइस बढ़ जाए तो आपका ये रॉबत्ती का रेट जो है वो भी घट जाएगा, आपको चार से पाँच रुपये उसके ऊपर से नहीं मिलेगा, क्योंकि मार्केट का जो रूरल टाइम है वो इसी तरीके से चलता है। अगर बैम्बू सस्ता है तो, तो कुछ रुपए आपको कमाने को मिल जाते हैं, और अगर बैम्बू महंगा हो तो वो भी नामुमकिन है। तो लोगों के झांसे पे बिल्कुल मत आओ कि मशीन लगा लो आप, उसके बाद दिन का तीन हज़ार कमाओ, महीने का पचास हज़ार कमाओ या लाख रुपए कमाओ, उसके भरोसे मत बैठो। कुछ अपना दिमाग आप लगाइए और बिजनेस को आप अच्छे तरीके से कीजिए। ये पॉसिबल होती है जब इसके पीछे आप मेहनत करते हैं। अगर आपकी मेहनत होगी तो बिल्कुल आप महीने का दिन का पचास पाँच हज़ार या फिर महीने का पचास हज़ार आप कमाओगे। तो वो डिपेंड करती है आपकी मेहनत, जो कि मेहनत कोई बताना नहीं चाहता। जैसे मैंने कैलकुलेशन अभी आपको करके दिखाया, ऐसे कैलकुलेशन आपको कोई दिखाएगा भी नहीं। और ये मैं लोगों की हेल्प के लिए ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। जैसे कि आप देखो ब्लैक बोर्ड मैंने आपके लिए लगा लिया और उसके बाद जो सारी कैलकुलेशन मैंने बता ही दी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। मिलते हैं अगले आने वाले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।